बिहार बोर्ड कंपार्टमेंटल परीक्षा की तारीक खोशित बिहार विद्याले परीक्षा समिती ने मैट्रिक और इंटर की विशेश परीक्षा एवं कंपार्टमेंटल परीक्षा की तारीक खोशित कर दी है इस संबंध में जानकारी देते हुए, बिहार विद्यालय परीक्षा समिती के अध्यक शानंद किशोर ने बताया कि, मैट्रिक की विशेश परीक्षा और कमपार्टमेंटल परीक्षा चार मई से लेकर ग्यारा मई तक ली जाएगी, बिहार बोर्ड ने परीक्षा की तारीक क साथ-साथ परीक्षा को लेकर कई निर्देश भी जारी किये हैं, इसके तहट परीक्षा दो पाली में होगी, दोनों पाली में परीक्षा केंदर पर परीक्षार्थियों को परीक्षा प्रारंब होने से 30, मिनिट पूर्व तक ही प्रवेश करने की अनुम्ती दी जाएगी प्रथम पाली की परीक्षा साड़े 9 बजे सुबह से प्रारंभ होगी जो पौने 1 बजे तक चलेगी प्रथम पाली में शामिल होने के लिए बोर्ड के नियमा नुसार, परीक्षार्थियों को परीक्षा केंदर पर हर हालत में 9 बजे तक आ जाना होगा अन्यथा उन्हें अंदर प्रवेश करने पर रोक लगा दी जाएगी, दूसरी पाली की परीक्षा दो बजे से प्रारंब होगी, जो शाम के सवा पाँच तक चलेगी दूसरी पाली में शामिल होने के लिए परीकशार्थियों को परीकशा केंदर पर हर हालत में डेर बजे तक ही आ जाना होगा, वरना उन्हें अंदर प्रवेश करने की इजाज़त नहीं मिलेगी बिहार बोर्ड ने परीक्षार्थियों को 15 मिनिट का आरमभिक समय अतिरिक्त देगी, इस सम्बंध में बोर्ड का कहना है कि यह अतिरिक्त समय परीक्षार्थियों को प्रशनों को पढ़ने और समझने के लिए दिया जाएगा, साथ ही प्रैक्टिकल की परीक्षा 29 अप्रेल और 30 अप्रेल को ली जाएगी.